नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan youtube channel पर। दोस्तों, किसी भी संबंध, किसी भी रिश्ते में अगर कोई दरार आ गई है, कोई भी मनमुटाव हो गया है, कोई आपसे नाराज हो गया है, आपसे रूठ करके चला गया है, आप उसे बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, आप उसके बिना रह नहीं पा रहे हैं और बात यहाँ तक पहुँच गई है कि आप पूरे नो कांटेक्ट में आ चुके हैं, यानी आपकी बातचीत भी पूरी तरह से बंद हो चुकी है। सामने वाले ने आपका नंबर ब्लॉक कर रखा है और वह आपसे बात नहीं करना चाहता है, लेकिन आप उस व्यक्ति को मनाना चाहते हैं, अपने करीब लाना चाहते हैं, चाहे गलती किसी की भी हो, कोई कितना भी खराब हो, जहां प्यार होता है वहां मनमुटाव होता है, जहां प्यार होता है वहां झगड़ा भी होता है, लेकिन कभी-कभी समस्या इस हद तक बढ़ जाती है कि उसे संभालना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, ऐसी किसी भी प्रकार की परेशानी के लिए, चाहे वह पति पत्नी हो, प्रेमी प्रेमिका हो या कोई भी दो इंसान जो एक दूसरे को बहुत अधिक पसंद करते हैं, इस उपाय को आप कर सकते हैं जो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं। बहुत ही सरल और आसान उपाय है, लेकिन जितना सरल और आसान है उतना ही चमत्कारी उपाय है। इस उपाय को आपको बताए गए तरीके से कर लेना है। आप खुद देखेंगे कुछ समय के भीतर ही सामने वाला इंसान आपके लिए बेचैन होने लगेगा और वापस आएगा आपके पास, आपसे माफी मांगेगा। दोस्तों, इस उपाय को स्त्री पुरुष, लड़का लड़की कोई भी किसी के लिए भी कर सकता है, लेकिन इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है कि टाइम पास के लिए उपाय बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप किसी से सच्चा प्रेम करते हैं, आप सच में रिश्ता सुधारना चाहते हैं, तभी आपको उपाय करना है, अन्यथा गलत अवधारणा को लेकर के आपको उपाय नहीं करना है। अगर आप पवित्र मन से उपाय करेंगे तो आपको इसका हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेगा। तो उपाय जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। और अगर आप हमसे अपना कुंडली दिखाना चाहते हैं, किसी भी प्रकार के समस्या का समाधान पाना चाहते हैं या अपने प्यार से रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं, तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप दो सौ रुपए की फीस देकर के डायरेक्ट फोन कॉल के थ्रू हमसे परामर्श ले सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं उपाय के बारे में। दोस्तों, इस उपाय को आपको सोमवार या फिर शुक्रवार के दिन करना है। इन दोनों में से किसी भी एक दिन आपको उपाय कर लेना है। उपाय शुरू करने से पहले आपको स्नान आदि से निवृत्त हो जाना है, अर्थात स्नान वगैरह करके आपको स्वच्छ वस्त्र धारण कर लेना है। यदि आप किसी कारणवश स्नान नहीं कर सकते हैं तो आप अपने हाथ पैर धो करके भी उपाय के लिए बैठ सकते हैं।
आपको एक एकांत स्थान पर कोई भी आसन कपड़ा लगा करके उत्तर दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अपने साथ थोड़ा सा नमक रखना है। जो घर में खाए जाने वाला नमक होता है वही नमक आपको अपने साथ रखना है। बिल्कुल थोड़ा सा रखना है, ज्यादा रखने की आवश्यकता नहीं है। आप इसे कोई भी बर्तन, कटोरी, कागज किसी भी चीज पर रख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, एक लाल रंग के स्केच पेन या मार्कर से आपको उल्टे हाथ पर यानी लेफ्ट हैंड पर बीचों बीच संख्या लिखनी है पाँच, और इस संख्या पाँच पर जो नमक आपने लिया है उसे उठा कर के रख देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो आपकी सीधे हाथ की तर्जनी उंगली है, इंडेक्स फिंगर है, उसे नंबर पाँच के ऊपर रख देना है, यानी उल्टे हाथ में जहां पर आपने संख्या पाँच लिखा हुआ है उसके ऊपर आपको रख देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उस इंसान को याद करना है, उसे सोचना है जिसके लिए भी आप यह उपाय कर रहे हैं। बिल्कुल एकाग्रचित होकर के उस व्यक्ति को स्मरण करना है। ध्यान रहे, उपाय करते समय आपको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। दोस्तों, उस व्यक्ति को याद करने के बाद उसका चेहरा अपने मन मस्तिष्क में लाने के बाद आपको क्या करना है, एक मंत्र बोलना है। मंत्र बहुत ही सरल है, इसे आपको पहले से ही याद कर लेना है और मंत्र को आपको मौखिक रूप से बोलना है। मंत्र कुछ इस प्रकार है: वसह सम अमुक वशे, वसह सम अमुक वशे। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप यह उपाय कर रहे हैं। मंत्र को आपको सात बार बोलना है और अपनी तर्जनी उंगली को हटा लेना है और जो नमक है उसे झाड़ देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, जो संख्या पाँच आपने लिखा हुआ है उसे अपने हाथ में ही लिखा रहने देना है। आपको इसे जानबूझकर नहीं मिटाना है, यह अपने आप मिटना चाहिए। आप नहाएंगे या हाथ वगैरह धोएंगे तो यह धीरे धीरे करके मिटने लगेगा और जैसे जैसे यह मिटने लगेगा वैसे वैसे सामने वाला व्यक्ति आपको याद करने लगेगा और दो से तीन दिनों के भीतर ही आपको इसका लाभ दिखने लग जाएगा और वापस आपके पास आकर आपसे माफी मांगेगा। बस आपको सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ उपाय करना है, आपको जरूर सफलता मिलेगी। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।